बिसमिल्लीड रर्राह्मान रॉझेम असलामलेकम फ्रेंड्स व्लेकम प्लीटुरीब चैनल भिलाल प्रोग्रमर अज किस लेक्चेर में हम लोग वाइल लूप के अंदर फेक्टोरियल फ्रेक्टोरियल का प्रोग्राम बनाएंगे रिफेक्टोरियल कोई भी नमबर आड़ क करने को इसका factorial find करेंगे सबसे फ़हल मैं आपको बदादू के factorial होता क्या है अगर आप लोग अभी तक मेरे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो कानली चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी की आइकन को प्रेस करें ताकि आपके बास मेरी आने वाली लिटेस लिटेकर नोटिफिकेशन मिल सकें factorial क्या होता है basically factorial होता है कि अगर मैं कोई ऐसा नमबर इंटर करूँ Like मैं 3 इंटर किया अब 3 के अंदर 3 से पीछे कितने डिजन है 1 2 और 3 यह 3 है तो अब 3 क्यों हो गया यह आपस में multiply हो जाएंगे multiply आजाएंग तो आंसर क्या आजाएगा इसका 6 ये हो गया उसके इलावा हम लोग further किसी भी number को add करें अगर मैं factorial add कर जता हूँ मैं यहाँ पर 7 तो 7 के पीछे हमारे पास कितनी values होंगी यानि कि 1, 2 हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 values आगी इन 6 values ने आपस में क्या करना है कि multiply हो जाना है आपस में multiply हो जाना ये होता है हमारे पास factorial जब इसको multiply करेंगे कोई ना कोई answer आजाएगा then वो answer क्या होगा इसका वो होगा factorial इसना से जब कोई और value दे देंगे like अगर मैं यहाँ पर 9 लिगता हूँ 9 तो 9 से पीछे कितनी values है 1,2,3,4,5,6,7 और उसके बाद 8 और 9 ये सारी आपस में multiply हो जाएगे जो answer आएगा वो हमारे पास क्या बन जाएगा वो हमारे पास होगा factorial जी हाँ यहीं सी तरह सी इसको factorial कहले कहते हैं बहुत स्वान है फ्रोग्राम बनाता हूँ इसका मैं int a, a ले लूँगा मैं अपनी y loop के लिए initialize करने के लिए और b लूँगा मैं अपने factorial के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखूँगा system मैं यहाँ लिखूँगा enter your enter any value कर जेते हैं हम लोग जाने कोई भी हम लोग जा है वो value enter करेंगे z.next हम अब क्या करेंगे के while लिखेंगे while के अंदर पहले तो हम लोग लिखते थे ना जाने करेंगे पांच वैली तक हम लूप चलाने है यह पांच वैली तो प्रिंट करवाने है देन हम लोग तब क्या लिखते थे जस्ट ए लेस्ट एन इन इकवल टू फाइफ लिख दिया था या पी टैन लिख दिया था अब अब हम लोग करने हैं कि अब हम लोगा ने लिखना है बी वाली यहां तक रिंजा अगर इन फोt वैली लिख ओ तो यहां पर फोड आजाए फॉड़ YouTube यहां पर फाइफ उसके बाद वह क्या हो अपस में multiply हो जाएंगी values क्या होंगी multiply हो जाएंगी यानि कि मुझे एक और variable चाहिए जिसका नाम में रखूँगा fact is equal to one कर दूँगा fact is equal to one कर दूँगा factorial से होगा हमारे पास factorial अब मैं इसको simple लिखूँँगा fact is equal to fac multiply by हमारे पास value किसी के अंदर आ रही है सारी सारी ए तक ए ने जाली लेकर चली तो ए लिखूँगा उसके बाद ए का increment जस्ट यह हलका सा चोटा सा formula इसका logically इसको आप लोग ने understand करना है उसके बाद हमारे पास अब क्या आ जाएगा हम लोग यहाँ पर लिख देंगे factorial हमारे पास factorial जो है fact लिख दूँगा यहाँ पर और program को execute कर दूँगा बहुत simple है factorial अब जिस तरह मैंने 3 लिखा 3 का factorial मेरे पास 6 है हमने भी 6 निकाला 3 का factorial अब क्या करते है कि फिर सिसको execute करते है और 7 का factorial लेखते है कि हमारे पास क्या आता है लिख coupon गवा ए तो दो 7 का fékktoir Sometimes 500 आ गया 50 40 दैन 7 यह पर मैं लिखती है 50 40 उसके बाद 9 का factorial 100 हमारे पास क्या अएगा 9 का प्र दो 9 का वह पास क्या आ जांगा तो हमेस चैक पर लिखते है कि मैं लिख दूंग यहाँ थिससे इस चैक्स ट्रशन लग 216 leading of 80 तो अगर आप लोग मेरे यूटीब प्यानलों को सब्सक्राइब नहीं का तो कानली चैनल को सब्सक्राइब करें अपना ख्याल एक जो दौन में याद रखें अल्लाहाफेज